पैटन देते हैं, EMI का सॉल्विंग हम कर रहे हैं, सिर्फ प्राक्टिस यूट जो है, वो मैंने पोस्ट कर दी ये ग्रूप पे आपको, जैसे आप लोग बाद में उसे प्राक्टिस कर पाएं, EMI के लेक्ट्चर्स हमारे अलड़ी 5 लेक्ट्चर्स हो गए हैं, सो EMI के 5 लेक्ट्चर्स और Magnetism and Matter के 4 लेक्ट्चर्स ये आपको प्राक्टिस करके रखने, टिस्ट का सलेबस रहेगा, इस बार का, मैं क्वेस्टन साप लोग को हिंट करूँगा, पहले आपको क्वेस्टन फिर मैं एक मिनट बाद उसको explain करूँगा, जिसको doubt रहे जाता है, कुछ भी, वो बाद में भी पूछ सकता है, ठीक है, वैसा कुछ issue नहीं है कि अब भी तुरंती करना है, आप देखे, approach कर पा रहे हैं, तो better है, मैं आगे explain कर दूँगा, कि उस question को कैसे करना है, उसके समझ में आने लगता है, ठीक है, start करते हैं, question number one से फिर, चले, read करें, solve करें question number one, झाल, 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 तो बताए किस आइडिया लग गया question no.1 कैसे judge करेंगे answer करें अज़र वो EMF वो B को oppose करेगा तो okay B को oppose करेगा EMF? EMF का formula क्या रहता है? नहीं मतलब VBL VBL, conductor move कर रहा है क्या? okay D5 by DT so it is minus D5 by DT और if I see, तो area let's fix ही है तो magnetic field, देखें अगर एक loop है, वो fixed है ठेक है? so loop की tension नहीं है, इसका मतलब क्या change हो रहा है? V change हो रहा है ना? so area बाहर आजाएगा, क्या हैगा? Db by DT DT Db by DT क्या चीज होता है? Slope Slope अब जल्दी से बताओ किसके लिए EMF जादा होगा? 4th 4th के लिए 2nd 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 3 circuit दिये हुए तो मैं यह आपको बोल रहा था कि यह circuit वाला भी leave करना है ठीक है? circuit वाला भी हमने discuss नहीं किया हुआ यह कौन सा circuit है? LR circuit है although इतना तफ नहीं है but test में भी include नहीं करने वाला हुआ तो इनको मैं next lateral lecture पे हम discuss कर लेंगे अच्छा आप लोग को मैंने कहा था capacitor वाला पढ़ने के लिए RC circuit एक बार पढ़ने के लिए किसी ने किया RC circuit? Okay कोई बात नहीं question 2-3 हम leave करेंगे question 4 देखें read करें सब लोग करें question 5 देखें question 5 देखें है कि एक thermal expansion हो रहा है ठीक है एक circular conductor में और uniform magnetic field में रखा हुआ है वो now a current will be induced देख रहे हैं current induced हो रही है clockwise मतलब जो हम lens law देखते थे उसका उल्टा चल रहा है इस बार हमें दे दिया है क्या induced induced current कैसी है clockwise clear तो इसका मतलब induced magnetic field कैसी होगी into the plane सब को समझा है clockwise होगा तो यह into the plane होगा अब यह बताओ induced वाली क्या करती है पोस करती है न तो इसका मतलब तो रियल वाली कहां पर होगी out of the plane समझा है सबको है तो रियल वाली कहां होगी magnetic field out of the plane out of the plane मतलब कौन सा हो जाएगा option d य गिर बी यहँ डी के गाप हो जाएगा अनसर ठीह कि अच्छा क्या जरू यह इसमें भी हमें कुछ च्छना चहिए अबी इस्कॉ्जिं के लिए तो ठीक है किया हमें इसमें कुछ शोचना चाहिए यह भी नbig च्ताविक बीvens मतलब मतलब एक्सपांचन हो रहा है तो एरिया इंक्रीज हो रहा है इसलिए इंक्रीज हो रहा होगा अगर वो दोनों चीजे द्यान देते हैं आप पोज में हमें दोनों चीजे द्यान देना है कि कॉज क्या है cause increase हो रहा है या decrease हो रहा है ठीक है यह जरूर देन देना है फिर oppose करना है तो as per the question cause क्या है increase या decrease expand हो रहा है ना area मतलब increase है cause क्या है increase cause increase है इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा decrease इसलिए answer opposite लाना है अगर cause decrease होता मतलब shrink कर रहा होता तो समझ गए answer क्या था फिर हमें same plane में ही लाना पड़ता तो इतना easily मत चीज़ों को ले ले तब answer minus के कैप हो जाता समझ आया कैर सब को बता दो एर किसी को doubt रहता है तो तुरहन पूछ सकता है ऐसा कुछ नहीं है Let's see question number 5 झाल जिसका answer आ जाता है वो text box में message भी कर सकता है text box में message answer की देख के मत कर देना क्योंकि मैंने practice sheet WhatsApp पे डाल दिये ग्रूप पे सब को answer की से देख के नहीं कर देना है solve करना है simple question ऐसा कुछ complicated नहीं बढ़ अच्छा है a circular root of resistance R in closed area is subjected to a magnetic field मतलब देखो भी आपको दिया हुआ है perpendicular to the plane अब आपको क्या चाहिए induced current चाहिए at time is equal to 0 तो वो T0 तो रख देंगे बढ़ कुछ याद दिलाओ अगर हमें induced current चाहिए तो सबसे पहले में क्या चाहिए होगा क्या होता है current EMF EMF by R ठीक है और induced DMF कैसे निकालते हैं बता है minus D5 by DT very good और D5 by DT में देखे तो area तो fixed है क्या चेंज हो रहा है? B चेंज हो रहा है तो minus area fixed है क्या चेंज हो रहा है? B चेंज हो रहा है आपके इसका मतर क्या निकालना है हमें? इसका slope निकालना है differentiation तो देखो B क्या लिखा हुआ है? बताए B is equal to क्या है? B not e to the power minus B T clear? differentiate करें इसे क्या आएगा? तो differentiation आएगा इसका B not will remain there e to the power minus B T का B T रहेगा और minus बाहर आजाएगा clear? तो इसका मतलब induced current क्या जाएगी? at T is equal to 0 पूछा हुआ है ठीक है? at T is equal to 0 तो T is equal to 0 रख जाएगे तो यह तो हो जाएगा 1 अंसर क्या जाएगा? minus A B not B by R clear? अज़ एक सेगें यह minus में सो गया हम से यहाँ पर भी है ना एक direction बताने के लिए तो यह minus यहाँ पर भी लगा के रखेंगे हम तो minus minus फिर finally क्या हो जाएगा plus? समझा है यार सबको? सबने पका ऐसे सोचा था? सब्सक्राइब करते हैं चले question 6 ट्राइब करते हैं solve करें और answer एकदम message करें मुझे text box में chat box में answer type करजें कौन सा correct answer होगा ABC में से option type तो और पखritis जसना 10 बड़का साथ करें पका ऑचा? करें लिवर्वर्ण 00 आप लोगों ने अच्छे से समझ लिए है क्वेश्चन देखें क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है एरिया गिवन है रेजिस्टेंस गिवन है और बी का फंक्शन गिवन है पूरा और इंड्यूस्ड करेंट पूछा हुआ है तो यह क्वेश्चन पूरा सिमलर टू दर प्रीविएस वन हो गया एकदम सेम चीज पूछा हुआ है तो अभी तुम्हें बार बार नहीं लिखूंगा मैं इंड्यूस करेंट देख लूँगा एरिया फिक्स है रेजिस्टेंस फिक्स है सब्डीवी भाई डीटी चाहिए क्लियर नेगेटिव तो आजाएगा रख देते हैं वेल्यू माइनस एक इतना है वन आर कितना है टेंड और स्लोप किस टाइम पर पूचा हुआ है वं सेकंड पर सो दीवी बाई डीटी में तो स्लोप एट वन सेकंड लोपे पीज इकल टुब टूब टूंसेकंड तीज इकल टू नहीं का स्लोप बताना है तो इस वन बई टेन और उस लाइन का स्लोप कितना है अधाल बेस टेक है तो स्लोप आईगे साप लोग निकाल लेंगे तो है बेस बीटू है मतलब बन मतलब आंसर कहने वाला है जीड़ो पॉंट वन एंपी जिए माइनस कह इंडिकेट कर रहा है माइनस सिफ डिरेक्शन बता रहा है माइनस आप टेंशन नहीं ले माइनस 0.1 एंपीर का मतलब यह है कि अपोजर डिरेक्शन में करेंट इंडियूस होने का लिए ओके चले सेवन नम्बर ट्राय करें कि अपोजर बता रहा है चले तो क्वेशन आपने रीड कर लिया है क्वेशन नम्बर सेवन देखें क्वेशन नम्बर सेवन एग्जेक्टली क्या पूछ रहा है कि इस टैप का एक लूप है और let's say magnetic field उसमें किसी particular angle पर है let's say मैं बोल रहा हुँ कि let's say यह magnetic field है red color क्या है? magnetic field है इसका normal कहा है? इसका normal है यह जो green color से मैं draw कर रहा हूं दोजार normal तो कोई एक normal fix कर लेते हैं एक midpoint पे जैसा question में given है अब point समझें कि suppose मैंने ये normal देखा अब question कह रहा है कि इसको rotate करना है इस तरीके से कि ये normal एक कोन बना है मतलब कुछ ऐसे कि ये हमारा fix है magnetic field और ये इनके बीच अंगल है और इसको ऐसे rotate करना है इस तरीके से कि ये कोन बना है मतलब थोड़ी देर बाद normal कैसा दिखेगा इस तरीके से दिखेगा और plate कैसे दिखेगी इस तरीके से दिखेगी दिख रहा है सबको आप बताओ इस case में flux change हो रहा होगा या नहीं हो रहा होगा कितना हो रहा होगा शोचो पहले प्लेट इस तरीके से थी. ब्लू कलर आपको दिख रहा है जो मैंने डार्प किया. अब हम जब रोटेट करेंगे, तो प्लेट क्या इन्क्लीनेशन चेंज कर रहा है क्या? थीटा चेंज हो रहा है क्या? नहीं. नहीं हो रहा है. तो question में यह तोड़ा सा देन देना है कि इस तरीके से rotate किया है इसको कि flux change ही नहीं हो रहा है और यह physically भी दिख रहा है physically visible है कि थोड़ी देर बाद जब इस type का angle हो जाएगा as compared to यह previous वाला यह दोनों में देखो number of lines passing से मारा अवलक्सेंज होगी नहीं रहा है तो बड़ा जब फ्लक्षेंज नहीं हो रहा है तो EMF क्या हो जाएगा है जेल इमफ एंटेसी नहीं हो गार कि यह सबको फिर नेक्स्ट ट्रांसफॉर्मर यह भी रुकना है अभी हमारे टॉपिक जो बचे हुआ है वो LR circuit बचा हुआ है LC circuit बचा हुआ है LCR circuit circuits बचे हुआ है और devices बचे हुआ है devices मतलब generator, motor and transformer ठीक है तो आपको तोड़ा देन देना है generator, motor और transformer थोड़े से easy चीज़े हैं इतना कुछ complicated नहीं है बट फिर भी इन चीजहों को अभी हमें discuss करना बाकी है तो इन पर questions नहीं रखेंगे हम दन तो यह वाला देखें यह transformer का question है फिर लिखा हुआ generator supplies this to a transformer मतलब यह वाला भी हमें नहीं करना है चले question number 10 observe करें 10 read करें तो सबने read कर लिया है कोई answer करना चाहेगा क्या correct होगा option b option b okay और कोई similar सबको समझा रहा है b e लग रहा है या कोई different opinion if the switch is closed after some time मतलब यह close किया अभी यह open है close करेंगे तो क्या होगी current flow होने लगेगी ठीक है so if the switch is closed and after some time it is opened again the close loop will so so situation क्या होगी आपको देखना है देखो पहले क्या होगी इसमें जब close होगा एक current जाएगी और थोड़ी दिर बाद current क्या हो जाएगी जब भी 0 हो जाएगी तो पहले close था और जैसे close करने के बाद हमने थोड़ी दिर बाद open कर दिया तो इसका मतलब पहले current जा रही थी आई और बाद में current हो गई 0 तो initially कुछ आई थी वहाँ पर finally क्या हो जाएगी 0 तो इसका मतलब current change हो गई है इसका मतलब इससे associated magnetic field change हो जाएगी तो बताओ इस loop में magnetic field किस तरफ होगी वायर इस तरह है आउन करेंट आ रही है और यहां पर यह लूप रखा हुआ है बताएं लूप में कैसी है direction इंटो पली आउप दो प्लेन होगी ना रो डाउनवर्ड है राइट रूल लगा रो डाउनवर्ड है इसका मतलब इसका मतलब इसका मतलब इसका आके बाहर आएगा यहां पर समझे एंट आजब आएं आटस अपको आउड व्द प्लेन तो कॉस क्या है पहले magnetic field क्या था भी आउट था और जैसे ही current 0 हो गई भी क्या हो जाएगा जीरो तो बता, magnetic field decrease हुई है? increase decrease हुई B decrease हुई है Good B decrease हुई है तो cause है decrease होना अब हम क्या करेंगे? increase करेंगे induced valley क्या होगी? increase करेंगी stata induced valley increase करेंगी तो बताएं, क्या होजाएगा Current किस तरफ आएगी? मतलब, city direction क्या होगी? अगर हमें induced को increase करना है उसी उसी direction है, same direction में तो previous उसमें मैं यही समझाना चाह रहा था कि same direction में रखेंगी तो क्या situation होगी just hold on a second हाँ तो बताए भी क्या situation होगी clockwise current होगी clockwise current होगी ठीक है अभी किसी को कोई डाउट तो भी answer होगा क्या A A option then हाँ हाँ फिर से एक बार read कर लेते हैं कुछ भी डाउट हो तो आप बता सकते हैं देखें एक और situation हो सकती है clockwise answer हमें दो में मिल रहा है A में भी मिल रहा है और D में भी मिल रहा है clockwise current then anticlockwise current मतलब दो scenario possible हो रहा होंगे D option के chances कब है जब दो cases हो रहा हो दो बार यहां पर current change हो रही होगी तो question दोड़ा सा read करते है number one कि let's say at t is equal to zero पर अगर कुछ भी नहीं हो रहा है मतलब let's say circuit पहले open था तो अभी कि a recording अगर मैं देखो तो answer क्या correct है answer a answer a correct है बट एक और situation हम बना सकते हैं मैं एक दूसरी situation मना रहा हूँ क्या कि initially open है open है फिर close किया और फिर open कर दिया अब बताए answer क्या होगा मैंने question बदल दिया question समझा है सबको initially open है फिर close किया और फिर open कर दिया उसका मतलब current कैसे चल रही होगी पहले क्या रही होगी जब open है तब current zero current जो भी है ठीक है clockwise आएगी इसके बज़े से और फिर open किया तो फिर से current zero तो इसका मतलब magnetic field पहले क्या रही होगी zero zero into the plane loop पे loop पे अंदर नहीं देखना हमे इस loop पे देखना है circle पे इस पे कैसी रहेगी आप पॉइंट समझ रहे ना हमें magnetic field इस पे चाहिए अंदर नहीं चाहिए अंदर कुछ काम है क्या नहीं नहीं तो बाद में फिर क्या होगा B zero तो बता पहले first situation में क्या हो रहा है B increase कर रहा है हाँ फिर B decrease decrease कर रहा है तो इसका मतलब पहले किसमें हमें induced वाला क्या करना पोड़ेगा increase कर रहा है तो इसकेस में आंसर फिर क्या बन जाएगा उस्टी डिरेक्शन में आट प्ड़ेगा into the plane B चाहिए होगी मतलब करन कैसा चाहिए होगा पहले इसके लिए clockwise और फिर इसके लिए anticlockwise anticlockwise एक नट out of the plane मतलब anticlockwise यह गलत करा दिये तुम लोग यह clockwise कहा रहेगा यह तो anticlockwise रहेगा out of the plane चाहिए anticlockwise okay सबको तो question क्या format समझ में आ रहे है कि यही question दो different format में पूछा जा सकता है अभी के लिए option क्या रहेगा anticlockwise लेकिन अगर situation इस type की रही तो फिर क्या रहेगा मतलब देख लेंगे यह समझा है question question सबको समझा गया ना okay good good चले ठीक है so question number 11 try करें 11 read करें सब okay बहुत जल्दी solve कर सकते त्यार इसे 11 number काफी straight है a meter की reading मतलब क्या चाहिए the reading of a meter मतलब current current चाहिए और मुझे लगता है current का हम बहुत दर्से हम सीखी रहे है induced current क्या हो जाएगा इस particular question के लिए induced current E by R हाँ so E by R हमें चाहिए रहेगा और E हम निकाल सकते हैं तो वो एरिया से निकाल लेंगे हम यहाँ पर area into D by DT sorry D by DT क्योंकि हम इसे consider कर लिया हुआ है तो directly अब आप लोग familiar हो गए होंगे direct इसे use कर सकते हैं बार-बार हमें E by R और सारे step लखने की जरुरत नहीं है तो exam में हम directly कर सकते हैं E by R area कितना है 100 cm square इसे meter square में करेंगे तो 10 to the power minus 4 मतलब answer कितना है 10 to the power minus 2 resistance कितना है 10 so divide by 10 into D by DT कितना है 150 clear तो answer क्या जाएगा यह एक zero cancel out हो जाने वाला है और 2 zeros कम कर देंगे मतलब 0.15 समझा है और सबको answer okay good 12 number try करें sir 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 11th में उसतार एक कब एक एक कहेगा ना वी इक को टाय वाला current V is equal to IR वाले से 0 वह बिए एड होगा ना अच्छा ओके ओके sorry sorry my mistake my mistake हाँ, question में दोनों चीज़े पूछ रहा है, मैंने ध्यान नहीं दिया, ये circuit में ये battery भी है ना, ठीक है, तो मतलब, एक तो due to induction होगी, ये induced current है, but I circuit की भी तो होगी ना, तो that current is, total EMF, that is 5 by R कितना है, 10, मतलब 0.5 एक और है, so I total कितना हो जाएगा, क्योंकि ammeter मतलब total read करेगा, 0.65 होगा, ठीक है, answer D रहेगा, चलो बहुत बढ़े है, बहुत अच्छा, थोड़ा careful करेना है, question में सारी चीज़े ध्यान देना है, ठीक है, 12 राएकरे, तो total में क्या है, समझ आगया आप लोग को कि हमें EMF चाहिए, ठीक है, किस situation में EMF in the loop would include, तो किस situation में EMF आ सकता है, तो बताए क्या क्या situation में EMF आ सकता है, अगर हम B चेंज करेंगे तो EMF आ सकता है, बिल्कुल, आ सकता है, क्योंकि flux change हो जाएगा, change in R with time R क्या है, radius, तो R change करने से क्या change हो जाएगा, area, area change हो जाएगा, तो area change हो जाएगा, मतलब यह भी include होगा, फिर B being non-uniform in space, मतलब uniform नहीं है B, इससे क्या problem होगी, इससे क्या problem होगी, EMF generate होगा क्या इससे? नहीं, force आएगा, हाँ, force आएगा, नहीं, B non-uniform में क्या होता है, B non-uniform है, इससे मतलब थोड़े नहीं कि flux change हो रहा है, हमने वह वहाला question किया था न, non-uniform मतलब एक wire है, और यह loop है, अगर यह loop कहीं move नहीं होगा, तो flux होगा क्या? Change in flux, क्या है इस question में change in flux? जीरो, but बता B, variable है या constant है B? Variable है न, ठीक है, तो variable का मतलब यह थोड़े नहीं है, time के साथ vary करेगी, तो होगा, ठीक है, यह B किस के साथ vary कर रहा है, space, मतलब distance के साथ, इसका मतलब क्या है, distance, समझ आया, अगर time के साथ vary करेगा, तो फिर होता, if B vary with time, then EMF होगा, और D, theta चेंज करेंगे, तो भी चेंज होगा, तो answer क्या हो जाएगा, A, B, D, A, B, D मतलब यह वाला, 1, 4, 1, 2, 4, done, सब को समझ आया, यहां पर point कहा था, कि वो distance के साथ change हो रहा है, हमें distance के साथ change होने का नहीं चाहिए, हमें time के साथ चाहिए, change, clear? चले, question number 13, 14, 15, try करें चल्दी से, question number 13, 14, 15, straight up, थोड़ा fast करेंगे, चल्दी से, करेंगी और, façon हाव जड़ागी, तरत्यों पर करेंगे दे हो अ करेंगे हो तुन 8, 12, 16, 28, wise, यहावा है, झाल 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 चले बताए 13 काम सर तो बाकी लोगों ने solve किया किसी को आया तो आपको पता है कि यार उसका रेजिस्टेंस इतना है ठीक है? कि खाल यार तो आपको बता सकते हो ना कि कितना लास हो जारा होगा? समझाया? तो बेसिकली बैक की फिज़ा लास लॉस अगर वो ठेन पीयर अब देखें, एक मोटर है, अगर वो ठेन पीयर करेंट जा रही है और उसका रेजिस्टेंस इतना है, तो कितनी कृरेंट उसमें वेष्ट हो जाने वाली है, ठीक है? वो चीज हमें यहापे निकालनी होती है, तो मैं बैसिकली रिखाऊंगा कि कि उसके अंदर कितनी करेंट फ्लो रही है और उसका टोटल रेस्टेंस कितना है सब्सक्राइब कितना वोल्ट लॉस हो रहा है 15 वोल्ट जो है उसके में कंटिनुस्ली लॉस चल रहा होगा अच्छा अब जब मैं आपको मोटर का स्ट्रक्चर बताऊंगा तो यह कॉमन मतलब यह जो मैंने बताया कि यह कॉमन आइडिया है कि किस तरीके से इसमें यह पॉइंट चल रहा होगा लॉस बट मोटर ऐसे काम नहीं करती है ठीक है तो बाइदबे यह कॉश्चन अभी यह ऐसा कॉश्चन टेस्ट में में इंक्रूर नहीं करेंगे जो मोटर का होगा जब मैं आपको मोटर का स्ट्रक्चर बताऊंगा कि यह जो यह में फाई आ रहा है ठीक है यह है कि इतना लॉस हो जा रहा है वोल्टेज और देखें सोर्स कितना है वन फिफ्टीन का है तो इसका मतलब यह है कि बाकी कितने एफट से मोटर रोटेट हो रही होगी यह देखना होता है तो यह जो हमने बात की कि यह एक टाइप का लॉस है जो उसमें होने वाला है ठीक है और हमें जो गिवं है वो कितना है गिवं एम एफ है वो वन फिफ्टीन वोल्ट है तो इसका मतलब मोटर खुद यूज कितना कर रही होगी वर्किंग के लिए जो useful होगा जो useful होगा वो हमें as a back EMF मिल रहा होगा जिससे motor run हो रही है तो वो कितना हो जाएगा 115-15 का change खेर ये वाला setup test में included नहीं रहेगा क्योंकि मैं आपको इसमें आपको explain करूंगा structure बनाके कि कैसे motor work करता है और कैसे हमें उसे use करना रहता है 14 देखें which of the following can produce maximum induced EMF तो बताओ max कब होगा सब आपको क्या दिये current दिये current और EMF के लिए हमें क्या चाहिए max EMF कैसे पता चलेगा कि max EMF है तो देखें can produce the maximum in an inductor बता इंड़क्टर में EMF कैसे निकालते है L into di by dt तो L तो सबका fix मान के चलना देखना है current किसमें ज्यादा change होगी तो पहले बताओ DC में current change होती है क्या इंड़क्टर में आएगा क्या नहीं इंड़क्टर को DC में यूज करते ही नहीं है clear अब बच्चे मेरे पास दो option क्या AC वाले तो पहले आपको यह समझ पड़ेगा कि AC मतलब क्या exactly AC मतलब यह है कि suppose एक current है तो वो पहले plus है फिर minus है पहले plus है फिर minus है likewise time period क्या होता है यहां थक तो इतने time period में वो plus से minus में change हो जाती है ठीक तो सबसे आदा maximum change कब होता है अब बताओ किन दो point पे सबसे आदा maximum change होगा एक यह वाले point पे और एक यह वाले point पे क्यों हो क्योंकि यहां पर positive की max है और यहां पर negative की max है तो maximum change कहां पर होगा max change कहां से होगा positive max 2 negative max तो मतब di पता चल गया है क्या डूड़ना बाकी है भी dt time clear तो बताओ time किसमें ज्यादा लगेगा जिसकी time देखें तो inversely proportional to frequency है ना clear so frequency ज्यादा इसका मतलब time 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 कम तो change क्या हो जाएगा ज्यादा ना EMF ज्यादा होगा तो देख लें क्योंकि current तक तो जो maximum current है वो दोनों में similar है maximum current की कोई tension नहीं है तो यहां से फिर हम point out कर सकते हैं समझा है सबको तो कौनसा option ज्यादा होगा जिसकी frequency ज्यादा मतलब यह वाला ज्यादा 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 तो frequency ज्यादा मतलब time period कम time period divide में time period कम मतलब यह overall value क्या होगी ज्यादा होगी ना समझा है सबको सबको 15 नमब ट्राई करें 15 तो स्ट्रेट है एक बार रीट कर लें 21 22 24 25 चले सबने रीड कर लिया है यार देखें तू सर्कुलर लूप्स अफिक्वल रडियस आर प्लेज को एक्सली अग्सम्सपराइशन तू सब्सक्राइशन क्या कर दिया है क्वेशन में दो लूप दिये हैं और वो को एक्सली रखे हुए हैं समझाया है सबको मतलब इनका एक्सस क्या है same है Done अच्छा अभी एक्सस अगर इनका same है similar axis है let's say question में कहीं कि first one में battery लगा दिये समझाया है सबको तो लेट से बैटरी लगाने से इसमें क्या स्टार्ट होगी, there is a current there is some particular current in this clear है अब को, यह point current है, now due to this current क्या situation हो रही है the current changes slightly because of the variation of the resistance due to the temperature, तो बताब current suddenly जब current आ जाएगी तो temperature बढ़ेगा या कम होगा? क्यों? heating effect के वजए से temperature बढ़ेगा, heating effect के वजए से अगर यह conductor है, temperature बढ़ेगा तो resistance क्या होगा? समझहे है सबको? resistance क्या होगा? कम होगा, अब बताओ अगर resistance कम हो गया, तो new current क्या हो जाएगी? बढ़ेगी या कम होगी? बढ़ेगी ओके तो देख लेते हैं सबस्क्राइब को समझ में आई फिर से रीड कर लेते हैं को इटेंशन हो तो बता है सबसे पहले क्या किया दो लूप थे हमारे पास फर्स्ट और सेकेंड अभी क्या हुआ हमने क्या किया? एक करेंट लाने के लिए हमने एक बैटरी कनेक कर दी और हमने वहाँ पर एक करेंट इंट्रेड्यूस की ड़न अब सिचुएशन क्या होगा कि करेंट अगर वहाँ पर आ गई तो इसका मतलब I2R से तो इसका बढ़ने लगेगा ओके फिर अगर टेंपरेचर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस उसका क्या होगा? काम होगा रेजिस्टेंस काम होगा कंडक्टर में अरे यार तुम लोग इतना भूल गया कि आगर टेंपरेचर बढ़ता है तो कंडक्टर में रेजिस्टेंस बढ़ता है क्या नहीं आद आ रहा क्या भाई करेंट इलेक्टरिसिटी में हमने डिस्कस किया था ना कि अगर टेंपरेचर बढ़ाएंगे तो रेजिस्टेंस कंडक्टर्स का देखें इफेक्ट आफ टेंपरेचर में हमने डिस्कस किया हुए था आर नोट वन प्लस अलफा टी और उसके एकॉर्डिंग सारे अलफा हमने बतायते और सारी चीज़ें वहाँ पर बतायती कि किनका टेंपरेचर कैसे क्या चीज़ें डिशन्ट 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 अलफा टेंपरेचर कि कि यह पर बताई थी आपको टेंपरेचर रेलेटेड यह तो यह श्युक्त अग्या देखें, इनका alpha गया होता है, positive होता है, तो temperature increase करने से resistance increase करेगा, semiconductor में ultra होता है, ठीक है, और जो different type of alloys होते हैं, उनमें even nearly constant भी रहता है, चले, तो situation यह होई, कि यहां पर resistance increase होगा, resistance increase होने से क्या होगा, new current क्या होगी, decrease होगी, अच्छा, अगर इसमें current decrease होगी, तो इसके बगल में, यह जो magnetic flux जा रहा होगा, वो कम होगा या ज्यादा होगा, क्या situation होगी, होगा, हाँ, इसका मतलब यह कि current अगर decrease होगी, तो इसका मतलब flux in loop 2, due to 1, वो क्या होगा, decrease हो जाएगा, तो अब बताओ, अगर flux decrease हो रहा है, तो क्या try करेगा वो loop, flux को बढ़ाने का try करेगा, समझ आया, तो flux induce वाला क्या try करेगा, increase करने का try करेगा, तो increase करने के लिए क्या situation होगी, loop pass आएगा या दूर जाएगा, अगर second loop को flux बढ़ाना है, तो loop pass आएगा या दूर जाएगा, पास आएगा, पास आएगा, पास आएगा, पास आएगा, ओके, very good, so सब को समझ आएगा situation, तो देखो यार, question easy रहते हैं, बड़ थोड़ा thought देके ही properly करना पड़ेगा, चले, कोई बात नहीं, discuss करते हैं, question 16, 17, read करने जल्दी से, question 16, 17, पास आएगा यादम आएगा, आएगा, बाता हैं, कोपटी मरह हां, यादर एंएगागा, यादर ईंजर लूएगा 1 at 7, चले 16 रीट कि है सबने एक रॉड है उसको कॉंस्टेंट वी से मूव करा रहे है दन तो आप बताए कि अगर हमें पोटेंशल डिफरेंश चाहिए तो क्या होना चाहिए मैगनेटिक विल कैसी रहनी चाहिए पर्पेंडिकुलर रहनी चाहिए वी मस्ट भी पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर ही रहना चाहिए तो आंसर क्या आजाता है? क्या दे अगर V ऐसा हो जाए? तो EMF क्या हैगा? 0 जेरो जेकन किस देखे, V पैलल टू B अगर V पैलल टू B हो जाए तो फिर situation गड़ बढ़ यह वाला भी गया V पैलल टू B क्या हैगा? जीरो आएगा, वो तो बिलकुल पासवल ही नहीं, third situation देखें B parallel to L तो B parallel to L तो इसी टाइप की situation आ जाएए न, उसमें भी EMF नहीं आएगा मझा बहुत इन में से कोई भी situation नहीं है जो EMF generate कर पाए clear? okay, good 17 read करें so B किदर exist कर लिए parallel to the axis of rotation मतलब B ऐसे penetrate करेंगी इसके लिए into the plane होने वाला है तो बताएं, क्या EMF होगा यहां पर? यहाद है कुछ formula? चले इस तरह कर लेते हैं, A, B, C EMF across AB बताएं बताएं, EMF across AB क्या हैगा? हाँ कितना formula बताएं? B omega square किसी को formula याद है कि rotation वाले case में हम एक rod को जब omega से rotate कराते हैं, तो EMF कितना आता है? हाफ B omega अजिश्चा तो यहार यह याद करो, हाँ मतलब इतना भी याद नहीं करोगे तो फिर क्या solving करोगे? हाफ B omega स्क्वेर याद करोगे तो बताएं, इस केस में अंसर क्या हो जाएगा, इस केस में AB क्रॉस पूरी लेंग कितनी है? लेंग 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 तो यह रखेंग नहीं? प्रिवेंश लेक्चर में देखे हैं, मैंने पूरा सिखाया हुआ यह चीजे तर ओमेगा लेस्क्रेर उप्ता हैं देखें यहां पर मैंने पूरे situation समझाएते हैं सारे cases बतायते हैं कि आप थोड़ा सा याद रखें सारे cases में situation थोड़ा सा properly याद रखेंगे तो better रहेगा आपके लिए भी solving के लिए भी तो मैंने बताया था कि अगर एक rod कराएगा तो b omega l square directly use कर सकते हैं फिर हमने इस तरीके से एक बड़े rod के लिए चेक किया हुआ था कि net कैसे निकालते है across these two points तो हमने बताया कि चेक करो कि यह battery किस टाइप की बनने वाली है और फिर उसके recording हमने यहाँ पर इसे देखा कि दोनों opposite battery बनने वाली है कैसी दोनों opposite battery बनेंगी तो उस format में हम उन्हें subtract कर सकते हैं तो इसका मतलब यहाँ पर जो situation होगी वो additive नहीं है किस टाइप की रहेगी subtraction वाली situation रहेगी तो जो e a b का होगा similar हमें पता है similar हमारा हो जाएगा किसका b c का half b omega l square और दोनों की value क्या हो जाने वाली है subtract हो जाने वाली है अच्छा L की जगा क्या होने वाला यहाँ पर L by 2 यूज होने वाला है clear ओके तो situation क्या हो जाएगी दोनों cancel out हो जाएंगे net EMF क्या आएगा 0 आएगा ऐसे जरूरी नहीं कि हर बार हो अगर मैं किसी random point L by 4 के about out and rotate करूं तो फिर answer आएगा कुछ ना कुछ आप लोग solve करेंगे done okay good चले question number 18 read करें करेंगे करेंगे क्रूं और गया थकित प्रिए अक करेंगे आ गया होगा यार हम थोड़ा सज्द दिखती सब्सक्राइन पर फॉकस कर लेते हैं तो जितने भी तेलेट लेंगे वह आप लोग एक बार देख लेंए मैं चाहता हूँ कि हम लोग numerical question में focus कर लेते हैं एक बार तो यह सारे theoretical question आप लोग देखते रहेंगे हम numerical questions में बात कर लेते हैं like 21 चले 21 देखे जल्दी से solve करें यह भी straight है ऐसा कुछ नहीं direct है सिर्फ आपको क्या देखनी है direction देखना है आपको formula पता है कि moving conductor में क्या होने वाला है याद आ रहा है हमने ऐसा एक square का same question किया है B to C क्या होगा EMF B to C 0 यह 0 सिर्फ हमें दो particular remaining directions के बारे में देखना पड़ेगा कौन सा A to B और C to D okay अच्छा लेकिन याद है अगर magnetic field सब throughout same है तो इसकी जो e की value आएगी और इसकी जो e की value आएगी दोनों क्या होते है cancel कर दोते हैं तो और अगर पूछेगा तो वो भी cancel हो जाएगा करेंगे जैसे question number 22 चले 22 ट्राइए करें सब करेंगे जैसे जो आएगी जो तो प्राइएगा करें सब्सक्राइगा झाल झाल सबको सॉल्व हो गया 22 नंबर हमसे क्या पूछा हुआ है फ्लक्स ठीक है फ्लक्स हमें बताना है तो फ्लक्स बताने के लिए कोई फॉर्मूला देखें हमें टर्न्स दिये हैं और मिली हेंरी और करेंट ये तीन चीज़े दिये तो फ्लक्स का कोई फॉर्मूला बता है जिसमें मिली हेंरी ये हेंरी याद आ रहा है मिली हेंरी मतलब क्या सेल्फ इंडक्टिंस अब इसमें क्या में सिंग है टर्ण्स बताया है कि करेंट जो है ऊतने ऐंट आफ वह बढ़ जाती है ठीक है तो इसका मतलब फ्लक्स अगर हम बात करें तो फ्लक्स कितना हो जाएगा फ्लक्स हो जाएगा मतलब 5 हो जाएगा वो हो जाएगा L into कितने times of current हो जाएगी NI तो यह हो जाएगा हमारा total flux multiply कर सकते है L कितना है 8 into 10 to the power minus 3 और current है भई 5 into 10 to the power minus 3 सर वो N स्क्वेर होगा ना मतलब हमने वो केस दे ल के फॉर्मूले में N स्क्वेर आजाता है फाई के फॉर्मूले में क्यों N स्क्वेर आएगा फाई is equal to जब B लिखते है ठीक है बी into जो भी मतलब A into db by dt वहां से जो B लिखते हैं उसमें फिर current को हटा के जो बचता है वो वहां पर रहता है ठीक है तो वहां पर magnetic field भी उतने times हो जाती है और IB उतने times हो जाता है इसलिए दो N आते हैं यहां पर वो करना पड़ा क्या नहीं न यहां पर तो सिर्फ क्या है current आया यादा रहा है सबको B भी N times हो जाता है और IB N times यहां पर B की कोई ज़रुरत है क्या नहीं ठीक है तो यहां पर सिर्फ N इतने times हो रहा है N कितना 400 अंसर क्या हो जाएगा तो यह 400 यह दो 0 का सुए 10 to the power minus 4 के रेंज में आ जाएगा ठीक है अभी इसमें एक पॉइंट है एक प्रॉब्लम है कि सारे option में मुणाट दिया है तो कंपेर कर लो वेर आपको पता है मुणाट रेलेटेड वैलू मुणाट बई 4 पाई की वैलू क्या रहती है 10 to the power minus 7 ठीक है तो इससे हम मुणाट को कंपेर करके चेक कर लेंगे कि मुणाट बई पाई सब सारे options में देख रहा है तो मुणाट बई पाई के terms में answer को लाने का try करना है समझाया तो इसमें से हम यह कर सकते हैं अचा एक चीज़ और एक चीज़ और मिस हो रहा है magnetic flux through each eternal पूछा है हम तो क्या निकाल रहे हैं total निकाल रहे हैं न हम इसलिए total है इसलिए हमने n का multiply किया अगर for only one loop होता for only one loop होता तब क्या करते हैं तब हमें सारे loop consider करने की जरूरत थी क्या नहीं तो इसका मतलब यह थोड़ा सा भी में सोगा हम से हमें यह 400 यूज करने की जरूरत नहीं है clear सब को समझ आ रहा है न प्रापर तो answer accordingly हम एक बार देख लेंगे okay देखें काफी बताया हुए 25 इस टाइप के questions चले बताया 25 35 इस टाइप करें झाल तो 25 तो discuss कर लिया था हमने already 25 में किसी को doubt हम क्या use कर सकते effective length का concept यूज कर सकते और किस तरफ का potential ज़्यादा होगा बताए M का या Q का L effective क्या होगा ये L effective होगा और ये move इस तरफ कर रहा है और magnetic field into the plane है तो perpendicular to the palm किस तरफ आएगा ये होगा ना perpendicular to palm clear है सबको तो कौनसा point higher potential पर होगा Q वाला देखें next solving के questions देख लेते हैं speed में तोड़ा सा चलब 28 ट्राइ करें जल्दी से जल्दी से तोड़ी से एक अलग चीज़ पूछ लिए आप से the rate at which work is being done to keep the wire moving with the constant rate rate of work done कोई भी याद दिलाएगा rate of work done मतलब क्या चीज़ हो जाएगा rate of work done मतलब क्या चीज़ हो जाएगा rate of work done मतलब क्या पावर है अच्छा पावर है तो पावर के लिए formula मैंने बताय था क्या होता है I square R straight I square R और I निकालना हमें पता ही है conductor के लिए कैसे निकालते है I E by R से clear E कहां से आ जाते है VBL से क्योंकि moving conductor length था तो E को कह लिख सकते है VBL इसका square और R square रहेगा तो remaining R बचचेगा done और solve कर सकते है कोई डाउट किसी को नए ओके गुड तो यह पॉइंट भी हमने एक बार डिस्कुस कर लिया था थे रिटिकल कॉस्टिन्स आप एक बार पूरा चेक कर लेंगे हम सर्थ सॉल्विंग कर लेता है 32 सॉल्व करें आप लोग तो 32 सॉल्व्स आप दाषी करें कि अभी यह नहीं बताय हुए इस पर ऩाप एक परुटिकलर इंस्टेंट पर लेधा हम समय स्वा एक पर दावने करें धूलार सुल्विंग कर के लेधा याद होना चाहिए था directly आपको याद है capacitor में मैंने बताए था current किस तरीके से e to the power t by tau से change होती है बट अभी हमने discuss नहीं किया है तो question number 32 हम लीवी करते है 33 theoretical है आप लोग को अल्रेडी बता चुके हैं 34 try करें ऐसा similar type थोड़ा सा भी just हमने discuss किया था 34 try करें करतो हैं तो कि थोड़ा सा अलग रहेगा लेकिन हमने सिम्लर पार्ट डिसकस किया है देखो क्या चेंज हो रहा है बीचेंज हो रहा है बीचेंज हो रहा है लेकिन पूछा आप से क्या है इंद्विच्ड फिल्ड याद हमने बढ़ा है डिसट्ली प्रीविएस लेक्चर में कि दिउट्व चेंज आफ बीचैंज क्या हो जाती है चेंज होती है तो कैसा नेकालती명्र फियल याद दिलाए प्लोज इंटिग्रल E dot DL vector यह potential का formula है और वो क्या बन जाता है A into dby dt clear तो देखो यह हमें किस point पर चाहिए पूरे loop के लिए ही चाहिए पूरे radius के लिए चाहिए तो क्या हो जाएगा E into 2πr is equal to area कितना pi r square यहाँ पर r जो है मारा वो capital R ही जैसा ही है और dby dt बता dby dt कैसे निकालेंगे frequency आपको पता है frequency पता है तो हम निकाल सकते हैं कि कितना time उसे change होने में लग रहा है done तो देखें change कितना होлоै मैंने previous एक question में आपको बताया था कि change कैसे देख सकते हैं इस change को notice कर सकते हैं इसको यहाँ से लेके यहाँ तक तो यहाँ पर कितना होगा plus b होगा और यहाँ पर minus b होगा तो चेंज कितना होगा बताए तू बी और टाइम टेकन कितना होगा हाफ टाइम लगेगा यहां तक बताए कोई डाउट इसमें तो यह हम चेंज नोटिस कर सकते कितना पासुबल चेंज आ सकता है तो वो चेंज हो जाएगा two times of this जो बी की maximum value है upon time taken is t by two अचा frequency के format में चाहिए तो कैसे निकाल सकते हैं time period is one by f ओके तो यहां से देखें pi r cancel यह होगा 2b by t by 2, t को लिखा one by f2 यह पहले लिख देते हैं t by 2 और t को one by two f लिखके solve कर देंगे तो देंगे क्या क्या cancel out हो रहा है पहले यह two pi r, two pi r और यह two cancel out हो रहा है तो e is equal to कितना आ गया है यहां पर e is equal to आ गया two b यह यह वाला two पर गया upon t into r clear है? और t को हमने लिखा one by f तो one by f उपर चला जाएगा two b f r चला पुआमा लिखा पचे था रोचव ट कर मैं क्यांदा इंट आ वाटे न कर लेते हैं तर्टी सिक्स्ट्राइ करें कर लेते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं भी के लिए जरुरत नहीं है ठीक है तो ट्रांसफर्मर का है इसे हम इंकूड नहीं करेंगे सिखाने के बाद बाकी सारे जो भी डाउट्स है वह हम डिसक्स कर लेंगे यह सारे जो ग्राफ्स हैं यह मैंने आपको अर्रेडी करवा दिये हुए हैं तो आप लोग एक बार प्रैक्टस कर लेंगे यह भी प्रैक्टस कर लेंगे यह भी पोटेंच्यल दिया है और सर्केट्स दिया हुआ है मतलब यह भी अल्सी आर्स अर्किट का ही है को कि यह ठीक है क्वेशन नमर फोटी टू ट्राय करें अ झाल्स तो यह by the way solving का कोई question है theoretical question है यह करेंग गया है और एक magnet को drop कर दिया तो बताओ यह किस acceleration से नीचे आएगा G से falling freely under gravity G से नीचे आएगा बट एक problem होगी ना भी जब यह नीचे आ रहा होगा तब क्या problem आएगी यह magnetic field बढ़ रही है ना तो यहाँ पर क्या एक induce हो जाएगी current induce हो जाएगी ना clear और वो current इस तरी के से रहेगी कि यह वाला pole कैसा काम करने लगेगा north pole जैसा काम करने लगेगा और इधर वाला south तो basically यह क्या create करेगा एक I induce करेगा which will oppose समझाया तो इसके वजह से इसके net acceleration कितना हो जाएगा फिर कुछ कम हो जाएगा ना so a net must be less than g समझाया क्या और in one second अगर हम बात करें इन वन सेकेंड दॉप अंडर ग्रैविटी रापंडर ग्रैविटी अच्छिप्राइज इकुल तो कितना होता है अफ जी टी स्कोर कितना है वन सेकेंड के लिए तो इस कम कम करेंगा क्योंकि एक्सेलरशन थोड़ा सा कम हो गया है ठीक है ओके तो मुझे लगता है यह चीज अभी सबको क्लियर हो गई होगी कि देन डिस्टेंस मस्ट भी लेस देन फाइव मीटर तो फाइव मेटर से कम क्या अंसर है सिर्फ तो फिर ऐसे ही सॉल्विंग है आप लोग एक बार डिस्टी पंडे बुक में से भी और जो भी आज से खाया है उसको एक बार देख लेंगे और प्रीवियस चेक्टर जो मैंने बता है इंवेटर उसको भी कम्प्रीट करेंगे टेस्स में दोनों यह आ रहे हैं ओके चलो ठीक है प्रैक्टिस करें अच्छे से प्रपेर रहे हो के खाय मुझे और अ को बार एकड़न बया रखर्श गाभर्ण 1,2 अ करेंडे लू नीए हुआ किए अभाई बढाँ बढाबब अski द्र्कोंपम मैंटे अटस्टरा हुआ खाया खाया ट्यू कटे दके डेलों